Welcome to all, myself doctor Haren. आज का जो हमारा लेक्चर है वो है Platyhelminthes के ऊपर। तो हम यहाँ डिस्कस करेंगे Platyhelminthes का जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स को और Platyhelminthes के क्ला, हम क्लासिफिकेशन को करेंगे Platyhelminthes का। और ये जो क्लासिफिकेशन है ये अकॉर्डिंग टू हम एक बुक के अकॉर्डिंग करेंगे, इनवर्टिब्रेट्स जूलॉजी के अकॉर्डिंग, जो कि सेवेंथ एडिशन है और जिनके ऑथर हैं रॉबर्ट फॉक्स और बार्न्स इनके ऑथर हैं। जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स, जैसे कि हमें पता है कि जो Platyhelminthes है ये जो ग्रुप है ये अबाउट इसमें तकरीबन 34,000 क्या है डिस्क्राइब्ड स्पीसीज है और सारे के सारे जो स्पीसीज है उसमें कोई ऐसा कोई यूनिक डिफाइनिंग कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है, इसीलिए हम इसको बोलते हैं साइनोमॉर्फीज हम बोल देते हैं। इसका मतलब यह है कि मान लीजिए ये एंसेस्टर, एंसेस्टर Platyhelminthes है, Platyhelminthes है, तो Platyhelminthes जो है ये एंसेस्टर Platyhelminthes में एक स्पेसिफिक, अगर मान लीजिए कोई स्पेसिफिक, स्पेसिफिक कैरेक्टर है, स्टिक्स है कोई, तो अब मान लीजिए कि अब इनके जो डिसेंडेंट होंगे तो उनके जो डिसेंडेंट होंगे उसमें भी क्या होगा, the same characteristics होंगे, सेम characteristics होंगे और ये कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होंगे, चेंज नहीं होंगे। तो हम लिख देते हैं यहाँ पे not changing या चेंज्ड, चेंज नहीं हुआ, तो ये कैरेक्टरिस्टिक चेंज नहीं हुआ, तो यानी ये क्या है जो अभी के Platyhelminthes है, हम यहाँ लिख सकते हैं now today's, today's Platyhelminthes की अगर हम बात करें, हेलमिन्थीस की अगर हम बात करें तो उसमें ये कैरेक्टरिस्टिक्स चेंज नहीं हुए, सेम जो कैरेक्टरिस्टिक्स थे इनके डिसेंडेंट में भी वही कैरेक्टरिस्टिक्स थे, तो इसीलिए हम बोलते हैं कि उनमें कोई यूनिक डिफाइनिंग कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है और इसी के लिए हम इसके लिए इस टर्म के लिए हम बोलते हैं साइनोमॉर्फीज है। इसके अलावा जो इस Platyhelminthes के अंदर फोर क्लासेस है, जिसमें पहला क्लास है turbellaria क्लास है। तो ये जो turbellaria जो क्लास है इसमें जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है ज़्यादातर क्या है, मोस्टली क्या है, फ्री लिविंग इंडिविजुअल्स है। इसके अलावा जो थ्री क्लासेस है तो उनमें से फर्स्ट क्लास है मोनोजीनिया, ट्रिमेटिडा और जो cestoda है, ये माना जाता है कि ये सारे के सारे क्या हुए हैं, कि माना जाता है कि ये सारे के सारे इवॉल्व हुए हैं फ्री टर्बुलेरियन से, और ये तीनों के तीनों क्लास क्या होते हैं, ज़्यादातर पैरासाइट होते हैं। वहीं पे हम ये भी मानते हैं कि जो Platyhelminthes के जो पैरासाइट्स होते हैं वो सबसे ओल्डेस्ट पैरासाइट है। अब हम डिस्कस करेंगे जनरल मॉर्फोलॉजी को। तो जनरल मॉर्फोलॉजी में जैसे हमें पता है कि जो phylum Platyhelminthes है ये एसिलोमेट्स होते हैं। इनकी जो बॉडी होती है ड्रोसो वेंट्रली क्या होती है, फ्लैटेड होती है, और इस, इसी वजह से इस एनिमल को हम लोग क्या करते हैं, कॉमनली बोलते हैं Flatworms. हम इनको ये टर्म यूज करते हैं इनको ब-, समझाने के लिए। इसके अलावा ये लिविंग ऑर्गेनिज्म क्या है, बायलेटरली क्या है, सिमेट्रिकल है, और इनमें क्या होता है, Flame cells होते हैं, या जिनको हम, अ, प्रोटोनेफ्रेटिक सेल्स भी बोल देते हैं, कि जो कि एक्सक्रीशन में हेल्प करता है या तो ऑस्मो रेगुलेशन में हेल्प करता है। इसके अलावा जो Platyhelminthes होता है इसमें ना तो डेफिनेटिव क्या है एनस होता है, और ना ही इसमें क्या है स्केलेटल सिस्टम होता है, ना ही सर्कुलेटरी सिस्टम इनमें पाया जाता है। अब इनमें एक स्पेस प्रेजेंट होता है बॉडी वॉल के बीच में और इंटरनल ऑर्गन के बीच में एक स्पेस प्रेजेंट होता है, और वो स्पेस क्या होता है, फिल्ड होता है एक कनेक्टिव टिश्यू से, तो और अनअटैच्ड एंड फिक्स्ड सेल से क्या हो जाता है, वो फिल होता है। अब यही जो इंट्रा, इंट्रासेलुलर स्पेस होता है तो इसी को हम बोल देते हैं Parenchyma, हम बोल देते हैं। अब हम समझेंगे कि जो Platyhelminthes होता है उसमें नर्वस सिस्टम कैसा होता है। जनरली ये कहा जाता है Platyhelminthes का जो नर्वस सिस्टम होता है बहुत ही प्रिमिटिव टाइप का होता है, या तो नेट टाइप का होता है, या समटाइम हम लोग बोल देते हैं लैडर टाइप का होता है, लैडर टाइप का होता है। अब हम समझते हैं कि ये प्रिमिटिव टाइप का नर्वस सिस्टम किस तरीके से होता है। मैं एक डायग्राम के थ्रू इसको समझाने जा रहा हूँ। मान लीजिए ये एक हमारा लिविंग ऑर्गेनिज्म है, Platyhelminthes है। तो Platyhelminthes है तो यहाँ पे क्या है कि आपको मैं येलो कलर से आपको ये एक नर्व कोड को ड्रॉ कर रहा हूँ। तो ये दो नर्व कोड आपको दिखाई दे रहे हैं। तो ये दो नर्व कोड को हम लोग बोलते हैं लॉन्गी, लॉन्गिट्यूडनल ट्यूडनल नर्व कॉर्ड बोल देते हैं। और बिल्कुल इस लॉन्गिट्यूडनल नर्व कॉर्ड के बिल्कुल एंटीरियर रीजन में दो सेरेब्रल गैंग्लिया प्रेजेंट होता है, जिसको मैं ग्रीन कलर से शो करने जाऊंगा। तो आप यहाँ ये देखिएगा, तो ये हम इसे बोलते हैं गैंग्लियन, गैंग्लियन है, अ पेयर ऑफ गैंग्लियन। तो हम यहाँ लिख रहे हैं पेयर प्रेजेंट होता है। इसके अलावा हम देखते हैं कि इसके अलावा एक ट्रांसवर्स क्या है, नर्व कॉर्ड्स भी प्रेजेंट होते हैं। तो ट्रांसवर्स नर्व कॉर्ड को मैं ब्लू से दिखाना चाहूँगा। तो ये एक ट्रांसवर्स इस तरीके से नर्व कॉर्ड प्रेजेंट होता है। तो मैं इसको लिख देता हूँ ट्रांसवर्स, ट्रांसवर्स नर्व कॉर्ड। अब आपको ये जो पिक्चर दिखाई दे रहा है दो पूरा नर्वस सिस्टम, तो हमको ये नर्वस सिस्टम बिल्कुल ही किस तरीके से दिखाई दे रहा है, ये लैडर टाइप दिखाई दे रहा है, इसीलिए हम इसको बोलते हैं ladder type nervous system, uh, word use कर लेते हैं। तो अब हम यहाँ देख रहे हैं कि ये सिंपल टाइप का नर्वस सिस्टम है, बट जो पैरासिटिक फॉर्म होते हैं उन पैरासिटिक फॉर्म में बहुत ही हाईली डेवलप्ड क्या होते हैं, नर्वस सिस्टम पाया जाता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि जो अटैचमेंट का जो मैकेनिज्म होता है वो किस तरीके से होता है, और अटैचमेंट ऑर्गन को हम डिस्कस करेंगे। अब मेनली क्या होता है कि जो ये, अ, अटैचमेंट जो ऑर्गन होता है, तो इनके थ्रू क्या है, ये अपने होस्ट के साथ अटैच हो जाते हैं ये। तो ये हम कहते सकते हैं कि ये Platyhelminthes का क्या है, ये एडेप्टेशन है। तो ये एडेप्टेशन का रिजल्ट है। और ये जो, अ, आपका अटैचमेंट होता है एक, अ, अटैचमेंट ऑर्गन के थ्रू होता है। ये ऑर्गन क्या होता है, मसल्स सक्सेशन कप होता है जिसको हम बोलते हैं, या तो उसको हम सकर बोल देते हैं। और ये जो सकर्स होते हैं वेरियस फॉर्म में पाया जाता है, डिफरेंट शेप साइज और स्ट्रक्चर्स होते हैं। अगर हम बात करें कि डाइजेनेटिक ट्रिमेटोड्स की अगर बात करें तो ये जो सकर्स होते हैं ये टू टाइप के सकर्स होते हैं। एंटीरियर रीजन में जो सकर्स प्रेजेंट होता है तो उसको हम बोलते हैं Anterior oral sucker बोलते हैं, और जो वेंट्रल रीजन में सकर प्रेजेंट होता है तो उसको हम बोल देते हैं Acetabulum बोल देते हैं। अब ये जो सकर्स होते हैं ये क्या होते हैं, वैक्यूम के, वैक्यूम के प्रिंसिपल पे, प्रिंसिपल पे वर्क करते हैं। वहीं पे अगर हम टेप वॉर्म्स की अगर बात करें तो इनमें क्या होते हैं कि जो ट्रू कप शेप सकर्स होते हैं, बट ये सकर्स क्या होते हैं, मॉडिफाइड हो जाते हैं। तो मॉडिफाइड हो जाते हैं, ग्रुप्स के फॉर्म में मॉडिफाइड होते हैं, इसीलिए इन सकर को Bothria हम टर्म से बोलते हैं, Bothria बोलते हैं हम। और ये एंटीरियर रीजन में प्रेजेंट होता है और एंटीरियर रीजन को, अ, सोलिसिस हम बोल देते हैं।
वहीं पे अगर हम मोनोजीनिया की बात करें, मोनोजीनिया ये क्लास है, तो बात करते हैं तो इसका जो अटैचमेंट ऑर्गन होता है वो पोस्टीरियर रीजन में प्रेजेंट होता है, और पोस्टीरियर रीजन में प्रेजेंट होने की वजह से इसके जो अटैचमेंट ऑर्गन है उसको ऑफिस्टोहेप्टर हम बोलते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि एलिमेंट्री कैनाल। तो एलिमेंट्री कैनाल को स्पेशली हम समझेंगे और पैरासाइटिक फॉर्म में। हम यहाँ पे फ्री लिविंग फॉर्म की बात नहीं कर रहे हैं, यानी हम टर्बुलेरियंस की बात नहीं कर रहे हैं, हम सिस्टोडा की बात कर रहे हैं, हम ट्रिमेटोडा की बात कर रहे हैं और हम मोनोजीनिया की बात कर रहे हैं। हम तीन क्लासेस की बात कर रहे हैं जो कि पैरासिटिक फॉर्म होते हैं। तो टिपिकली क्या होते हैं कि जो आपका एलिमेंट्री कैनाल होता है वो Blind sac टाइप का होता है, यानी क्या होता है कि जो इंगेशन ऑफ फूड होता है और ईगेस्टेशन ऑफ वेस्ट होता है एक ही ओपनिंग से होता है, और एक ओपनिंग क्या होती है, माउथ होती है इनके पास। अब इसके बाद बात आती है कि जो हमारा कि ये जो पैरासाइट होते हैं जनरली क्या होता है, ये डाइजेस्टेड जो न्यूट्रिएंट होते हैं, होस्ट के डाइजेस्टेड जो न्यूट्रिएंट होते हैं उसमें बात करता है, यानी उसमें प्रेजेंट होता है। अब प्रेजेंट होता है तो ये जो न्यूट्रिएंट होता है सबसे पहले इनके माउथ के थ्रू पैरासाइट के माउथ में जाता है और ईसोफेगस में जाता है। ईसोफेगस में जाने के बाद ईसोफेगस में एक Caeca प्रेजेंट होता है कि जो पाउच स्ट्रक्चर होता है, पाउच स्ट्रक्चर होता है, वहाँ पे ये न्यूट्रिएंट सारे पहुँच जाते हैं। पहुँचने के बाद क्या होता है, उस Caeca यानी पाउच में एसिमिलेशन होना स्टार्ट हो जाता है, यानी उसका एब्जॉर्प्शन होता है। फिर उसके बाद पैरासाइट के डिफरेंट बॉडी टिश्यूज़ पे वो ट्रांसफ़र हो जाता है। तो ये बात आती है कम्प्लीटली डाइजेस्टेड न्यूट्रिएंट की बात कर रहे हैं, तो ये कम्प्लीटली डाइजेस्टेड न्यूट्रिएंट की बात कह रहे थे। इसके अलावा कई बार क्या होता है, होस्ट का जो फूड मटेरियल होता है वो इनकम्प्लीट डाइजेस्टेड मटेरियल प्रेजेंट होता है। तो ये अगर पैरासाइट अगर प्रेजेंट हो इनकम्प्लीटली डाइजेस्टेड मटेरियल में, सेम क्या होगा कि ये जो इनकम्प्लीटली डाइजेस्टेड मटेरियल होता है वो सबसे पहले क्या जाएगा, माउथ में जाएगा, माउथ, फिर उसके बाद इसोफेगस, इसोफेगस पे जाने के बाद फिर क्या होगा, ये केसियल पाउच में पहुंच जाएगा। केसियल पाउच या ल्यूमिला से फिर क्या होगा, एंजाइम का सिक्रीशन होगा, एंजाइम सिक्रीट होंगे। एंजाइम क्या होंगे, इस पार्सली डाइजेस्टेड फूड मटेरियल्स को क्या होंगे, डाइजेस्ट करना स्टार्ट कर देंगे। और डाइजेस्ट करने के बाद क्या होगा कि जो हमारा जो केसियल वॉल है वो न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब करेगा, एब्जॉर्ब करेगा, फिर उसके बाद ये ट्रांसफ़र करेगा बॉडी टिश्यू पे, तो डिफरेंट बॉडी टिश्यू पे ये ट्रांसफ़र करेगा, डिफरेंट बॉडी टिश्यू पे ट्रांसफ़र कर देगा।
इसके अलावा कि कुछ न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जैसे कि जो अमाइनो एसिड्स की अगर हम बात करें या शुगर्स की बात करें, ये सीधा डायरेक्ट क्या होता है कि ये ट्यूबमेंट के थ्रू क्या होते हैं, एब्जॉर्ब होता है। तो ये ट्यूबमेंट पैरासिटिक फॉर्म में ही पाया जाता है। तो अब हम ट्यूबमेंट के स्ट्रक्चर्स को एक बार हम समझ लेते हैं। ये जो आपको दिखाई दे रहा है तो ये Teguments है, पैरासिटिक Platyhelminthes की बात कर रहे हैं। तो यानी तीन क्लासेस की बात करें, मोनोजीनिया, cestoda और हम बात करें ट्रिमेटोडा की। यहाँ पे जो आपको ये स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, जो मैं कलर से क्या है मार्क कर रहा हूँ, ये प्रोजेक्शन है। तो ये जो प्रोजेक्शन है आपको दिखाई दे रहा है, इस प्रोजेक्शन को हम Microvilli बोलते हैं। Microvilli का जो मेन फंक्शन होता है एब्जॉर्प्शन। एब्जॉर्प्शन होता है किस चीज़ का, न्यूट्रिएंट का। न्यूट्रिएंट ये एब्जॉर्ब करता है। वहीं पे हम देखते हैं कि एक रीजन आपको दिखाई दे रहा है, तो मैं इसको दूसरे कलर से शो करना चाहूँगा, तो ग्रीन कलर यूज़ कर रहा हूँ मैं इसके लिए। आप देख रहे हैं कि ये जो आपको रीजन दिखाई दे रहा है, तो मैं जो ग्रीन कलर से आपको शो कर रहा हूँ, तो ये जो आपको रीजन दिखाई दे रहा है, ये सारा रीजन जो आपको ये फ्लूइड फील्ड रीजन दिखाई दे रहा है, फ्लूइड फील्ड रीजन, यह इसे कहते हैं सिंसियल साइटोप्लाज्म। अब सिंसियल साइटोप्लाज्म किस लिए कह रहे हैं? सिंसियल साइटोप्लाज्म इसलिए कह रहे हैं क्योंकि पूरा ये साइटोप्लाज्म है कि चारों तरफ ये सिंगल साइटोप्लाज्म है, सिंगल ही चारों तरफ फैला हुआ है, इसीलिए इसको सिंसियल साइटोप्लाज्म कह रहे हैं। अब साइटोप्लाज्म से ही कनेक्टेड आप यहाँ पे देख रहे हैं एक सेल स्ट्रक्चर है जिसको हम साइटोन बोल रहे हैं। अब यहाँ पे हम कहते हैं microvilli plus syncytial cytoplasm plus cytone, ये कलेक्टिवली हम लोग इसको बोलते हैं ट्यूबमेंट, Teguments. अब यहाँ पे जो आपको ये लिक्विड रीजन दिखाई दे रहा है सेल्स के बीच में, तो ये जो रीजन है इस रीजन को हम Parenchyma बोलते हैं। तो ये Teguments का स्ट्रक्चर्स हमने आपको बताया। तो इसी ट्यूबमेंट में जो Microvilli होता है ये एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है। तो जनरली हम बोलते हैं ट्यूबमेंट क्या है, जो अमाइनो एसिड होते हैं कार्बोहाइड्रेट्स को ईजिली क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है होस्ट से। अब हम डिस्कस करेंगे कि जो केमिकल कंपोजिशंस क्या होते हैं। अब देखिए कि ये जो केमिकल कंपोजिशन होते हैं पैरासाइट्स के, इसे स्टडी करना क्यों ज़रूरी है। स्टडी करना क्या है, इसको ज़रूरी इसलिए है कि हमें ये पता होना चाहिए कि जो पैरासाइट्स है वो किस टाइप के मॉलिक्यूल से बने हुए हैं, और दूसरा है कि ये जो मॉलिक्यूल्स होते हैं इनका इम्यूनोलॉजिकल इफेक्ट क्या होता है होस्ट पे। तो यानी ये क्या होता है, किस तरीके से होस्ट को अफेक्ट करते हैं, इसीलिए हम केमिकल कंपोजिशन को स्टडी करते हैं।
नंबर फर्स्ट हम प्रोटीन की बात करेंगे। तो जो ये प्रोटीन्स होता है, Platyhelminthes की अगर हम बात करें तो ये जो प्रोटीन होता है ये स्टोर्ड नहीं होता है Platyhelminthes में। तो अब अगर ये जो प्रोटीन्स होता है तो ये प्रोटीन्स क्या होता है कि ये क्या करते हैं कि प्रोटीन्स क्या होता है कि कंसीडर करते हैं फंक्शनल कंपोनेंट ऑफ एनिमल की तरह। अब यहाँ पे जो ये प्रोटीन होता है तो अब जैसे कि पैरासाइट की बॉडी में कोई तो क्या है फ्री अमाइनो एसिड प्रेजेंट नहीं होता है, क्योंकि क्यों? क्योंकि जो अमाइनो एसिड्स होते हैं वो डायरेक्टली या तो प्रोटीन के सिंथेसाइज पे यूज़ हो जाता है या तो यूज़ हो जाता है एनर्जी प्रोडक्शन में। वहीं पे जो ये प्रेजेंस ऑफ प्रोटीन्स की वजह से ही क्या होता है, जो ये Flatworms, जो पैरासिटिक जो Flatworms होते हैं, ये क्या होते हैं कि ये प्रोटीन की वजह से ही क्या होता है अपने होस्ट को क्या करते हैं अफेक्ट करते हैं, जो कि होस्ट के लिए हार्मफुल होता है ये प्रोटीन। अब हम बात करते हैं कार्बोहाइड्रेट्स की। अगर हम बात करें तो ग्लाइकोजन क्या है, एक मेजर टाइप का क्या है कार्बोहाइड्रेट्स है, जो कि स्टोर्ड होता है ये Flatworms में ये स्टोर्ड हो जाता है। प्राइमरी अगर हम देखें कि ये जो ग्लाइकोजन है वो स्टोर्ड होता है Parenchyma में स्टोर होता है। दूसरा है कि मस्कुलर जो सकर्स होते हैं उनमें सॉरी इसमें स्टोर होता है। अब हमने देखा है कि एक लीवर जो फ्लूक होता है फेस, फेसियोला हेप्टिका, इस जनरा में ये जो ग्लाइकोजन है ये क्या होता है विटलाइन जो ग्लैंड्स होता है और जो क्या होता है एग्स होते हैं इन द यूट्रस, वहाँ पे ये क्या होता है स्टोर्ड होता है। इसके अलावा जो अमाउंट ऑफ जो ग्लाइकोजन होता है Platyhelminthes में ये फ्लक्चुएट नहीं करता है, हमने कई बार देखा है। बट कई बार क्या होता है अगर, अगर होस्ट में क्या होता है कार्बोहाइड्रेट्स की कमी हो तो उनके क्या होते हैं जो पैरासाइट्स होते हैं उनमें भी ग्लाइकोजन का जो अमाउंट होता है वो कम हो जाता है। अगर हम एक इसका एग्जाम्पल देख लें तो जो एक एग्जाम्पल है इंटेस्टिनल टेपवर्म है, जिसको हम हाइमेनोलोपिस डाइमेनुटा बोलते हैं। ये पैरासाइट होता है एक रैट के अंदर। अगर मान लीजिए रैट क्या है कि इसके अंदर ग्लाइकोजन की कमी है यानी स्टारवेशन कंडीशन में है, तो हाइमेनोलोपिस डाइमेनुटा में भी ग्लाइकोजन कम पाया जाएगा, यानी वाइसी वर्सा है, अगर होस्ट में कम होगा तो आपका पैरासाइट में भी कम होगा। अब जो प्रोटीन होता है और जो कुछ पॉलीसैकेराइड्स होते हैं कार्बोहाइड्रेट्स, ये आपस में मिलकर पॉलीसैकेराइड प्रोटीन कॉम्प्लेक्स बनाते हैं, जो कि क्या होता है एक एंटीजन्स की तरह काम करता है और जो होस्ट के लिए क्या होता है हार्मफुल होता है।
हार्मफुल होता है। अब हम डिस्कस करेंगे लिपिड्स के बारे में। द, अब कुछ स्टडीज़ में ये पाया गया है कि जो फैट्स होते हैं ये Platyhelminthes में प्रेजेंट होते हैं। और तकरीबन अगर हम सिस्टोमा मानसूनी की अगर हम बात करें जो कि एक ब्लड फ्लूक है, इसमें 19 फैटी एसिड पाया जाता है। वहीं पे एक टेपवॉर्म की बात करें, हाइमेनोलोपिस डायमिनेटा की बात करें, 12 फैटी एसिड्स पाया जाता है। और ये जो लिपिड्स होते हैं ये पैरासिटिक जो Flatworms में प्रेजेंट तो होते हैं, ठीक है, या स्टोर्ड फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं, और कई बार क्या होता है कि उनके एक्सक्रीटरी जो प्रोडक्ट्स होते हैं उसमें भी ये फैटी एसिड पाया गया है। अब हम डिस्कस करेंगे कि जो Platyhelminthes होता है उसकी क्लासिफिकेशन को हम डिस्कस करेंगे। तो हम यहाँ फ्लो चार्ट में देखते हैं कि जो phylum Platyhelminthes है ये फोर क्लासेस में डिवाइडेड है। तो फर्स्ट क्लासेस turbellaria है। तो turbellaria जनरली क्या है, हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं कि ये फ्री लिविंग है, फ्री लिविंग। अब इसके अलावा turbellaria में कुछ ऐसे लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं जो कि पैरासाइटिक भी होते हैं, पैरासाइटिक भी होते हैं। तो यानी हम कहते हैं जनरली अगर टर्म यूज़ करते हैं कि टर्बुलेरियंस के लिए तो हम बोल देते हैं कि फ्री लिविंग्स है, बट हम वहाँ पे कुछ एक्सेप्शन भी है, कुछ लिविंग ऑर्गेनिज्म क्या है पैरासिटिक भी है, हमें ये याद रखना है। वहीं पे जो अगर हम मोनोजीनिया क्लास की बात करें या ट्रेमेटोडा क्लास की बात करें या cestoda की बात करें, ये एक्सक्लूसिवली क्या है पैरासिटिक फॉर्म है, तो हम पैरासिटिक फॉर्म कह देते हैं, ये एक्सक्लूसिवली पैरासिटिक फॉर्म्स है। अब हम वन बाय वन क्या है कि इन सभी क्लासेस के कैरेक्टरिस्टिक्स को हम समझने की कोशिश करते हैं। नंबर फर्स्ट जो क्लास है वो है turbellaria. अब देखिएगा कि हम ये कहते हैं कि जो 15% ऑफ टेपवॉर्म है, यानी फ्लैट सॉरी जो टेपवॉर्म नहीं Platyhelminthes की बात कर रहे हैं, यानी Flatworms की बात कर रहे हैं, उसमें से 15% क्या होते हैं टर्बुलेरियंस होते हैं। यानी out of the 100% Platyhelminthes में से, यानी फ्लैटवॉर्म में से क्या है 15% क्या है टर्बुलेरियंस है। इनका जो सरफेस एरिया होता है, surface area to volume ratio बहुत आ, क्या होता है कि हाई होता है, जिसकी वजह से क्या है कि डिहाइड्रेशन का जो चांसेस होता है एयर में बहुत ज़्यादा चांसेस होता है। इसी वजह से क्या है टर्बुलेरियंस जो होते हैं ये जनरली क्या है एक्वेटिक एनवायरनमेंट में पाया जाता है, ताकि वो डिहाइड्रेशन को क्या कर सके, कम कर सके। अब टर्बुलेरियंस में जो 4500 टर्बुलेरियंस होते हैं ये फ्री लिविंग्स होते हैं, और 150 जो स्पीसेस होते हैं ये क्या होते हैं पैरासिटिक होते हैं इनवर्टिब्रेट्स पे।
अगर हम पैरासिटिक टर्बुलेरियंस की अगर बात करें तो ये बिलीव किया जाता है या साइंटिस्ट इसे बिलीव करते हैं कि ये इवॉल्व हुआ है इंडिपेंडेंटली डिफरेंट एंसेस्टर्स से। वहीं पे जो फ्री स्पीसीज जो टर्बुलेरियंस है यानी फ्री लिविंग टर्बुलेरियंस है वो डिफरेंट एंसेस्टर से इवॉल्व हुए हैं। अब जो मोस्टली जो टर्बुलेरियंस होते हैं वो मैराइन होते हैं और कुछ क्या होते हैं फ्रेश वाटर भी होते हैं और कुछ जो स्पीसीज होते हैं उसको कंसीडर करते हैं टेरेस्ट्रियल। बट हमें यहाँ पे ये बात याद रखना है कि टेरेस्ट्रियल वही रीजन में रहते हैं जहाँ पे ह्यूमिड एरिया होता है। मोस्टली जो हमने अभी कहा टर्बुलेरियंस क्या होते हैं, बेनेथिक होते हैं, क्या है कि लिव इन द ओशंस या तो लेक, पॉन्ड और रिवर के बॉटम में पाया जाता है। अब हम बात करेंगे कि जो टर्बुलेरियंस होते हैं कि जो उनकी बॉडी किस तरीके से होती है। आप यहाँ पे देख रहे हैं पिक्चर में, आप ध्यान दीजिएगा कि ये हमारा वेंट्रल रीजन है, तो वेंट्रल रीजन में कुछ सीलिया पाए जाते हैं। तो मैं सीलिया को रेड कलर से शो करने जा रहा हूँ। तो ये हमारा सीलिया है, तो ये रेड कलर से मैंने इन सीलिया को शो करा है। तो हम इसको लिख देते हैं सीलिया ताकि हमें समझ में आए। तो ये सीलिया प्रेजेंट होता है। हम टर्बुलेरियंस की बात कर रहे हैं। इसके अलावा मैं दूसरे कलर यूज़ करना चाहूँगा, तो मैं यूज़ कर रहा हूँ ग्रीन कलर। तो आपको ये जो लाइनिंग दिखाई दे रहा है, जिस लाइनिंग को मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, तो ये जो लाइनिंग है, तो इस लाइनिंग में आप देख रहे हैं कि सेल्स प्रेजेंट है, तो इसे एपिडर्मिस हम लोग बोल देते हैं। तो ये हमारा एपिडर्मिस है। एपिडर्मिस के जस्ट बिलो में आप देखते हैं कि इसके लिए मैं दूसरा कलर यूज़ कर रहा हूँ, मैं येलो कलर यूज़ करने जा रहा हूँ। तो आप देख रहे हैं कि एक रीज़न है, तो मैं इसको थोड़ा कलर कर देता हूँ ताकि हमें समझ में आ जाए। तो मैं येलो से जिनको मैं कलर किए जा रहा हूँ, ये जो दिख रहा है आपको, इसे हम सर्कुलर मसल्स लेयर हम बोल देते हैं। अब सर्कुलर जो मसल्स लेयर है, आप इसके अब हम देखते हैं कि इसके अलावा यहाँ पे जो ये इस तरीके से आपको डोर्सो वेंट्रली जो स्ट्रक्चर्स दिखाई दे रहे हैं, जिनको मैं येलो कलर से डार्क कर रहा हूँ, येलो कलर से ये डार्क कर रहा हूँ, तो तो ये जो स्ट्रक्चर्स होते हैं इसको डोर्सो वेंट्रली हम लोग मसल्स बोलते हैं। इसके अलावा आप देखेंगे कि यहाँ पे मैं इसको दूसरे कलर से शो करना चाहूँगा। मैं इसके लिए मैं बिल्कुल ब्लू कलर यूज़ करना चाहूँगा। आप यहाँ देखिएगा कि ब्लू कलर शो कर रहा हूँ, तो यहाँ आप देखिएगा कि ये जो आपको लेयर दिखाई दे रहा है, इस लेयर को हम लोग बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल मसल्स लेयर बोल देते हैं।
अब यहाँ पे आपको सेंटर की तरफ जो ये रीजन दिखाई दे रहा है, सेंटर की तरफ जो ये रीजन दिखाई दे रहा है, ये हमारा गट है और आपको ये जो स्पेस दिखाई दे रहा है ऑर्गन के बीच में, तो ये स्पेस को हम Parenchyma बोलते हैं, जो फ्लूइड फील्ड स्पेस होता है। अब हमारा, हमें ये पता होना चाहिए कि ये जो टर्बुलेरियंस होते हैं ये वेंट्रल रीजन से क्या करते हैं, म्यूकस को सिक्रीट करते हैं। तो म्यूकस को सिक्रीट करते हैं, म्यूकस को सिक्रीट करने के बाद ये इसी म्यूकस में विद इन द म्यूकस, हम यहाँ लिख देते हैं with in the mucus, mucus में ही ये अपने सीलिया को क्या करना स्टार्ट कर देते हैं, बीट, बीटिंग करना स्टार्ट कर देते हैं, बीट यानी मारना स्टार्ट करते हैं, ड्यू टू विच जो ये लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो मूव कर सकता है। तो ये इसी वजह से मूव कर पाते हैं। अब यहाँ पे जो हम हमने मसल्स की बात करी, ये ये मसल्स क्या है, लोकोमोशन में भी हेल्प करते हैं। तो अब हम देखते हैं कि जो मस्कुलेचर होता है तो ये लोकोमोटरी मूवमेंट में हेल्प करता है टर्बुलेरियंस के। और जो ये मूवमेंट होता है, ये इस टाइप के मूवमेंट को जो मसल्स यूज होता है उस टाइप के मूवमेंट को हम कहते हैं Looping मूवमेंट। अब इस Looping मूवमेंट को समझने से पहले समझते हैं इस पिक्चर से, जो आपको ये पिक्चर दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे ये लिविंग ऑर्गेनिज्म का ये एंटीरियर रीजन है और ये लिविंग ऑर्गेनिज्म का पोस्टीरियर रीजन है। अब ये जो लिविंग ऑर्गेनिज्म का जो एंटीरियर रीजन है, तो इस एंटीरियर रीजन से ये क्या करता है, अटैच हो जाता है, attach with the substratum. Substratum के साथ क्या हो जाता है, ये अटैच हो जाता है। अटैचमेंट के बाद क्या होता है कि जो हमारा पोस्टीरियर रीजन है, तो पोस्टीरियर रीजन क्या हो जाता है, ये क्या होता है, फॉरवर्ड होना स्टार्ट हो जाता है। तो हम लिख देते हैं फॉरवर्ड। तो फॉरवर्ड होना स्टार्ट हो जाता है। फॉरवर्ड क्यों हो जाता है, क्योंकि क्या होता है, कॉन्ट्रैक्टिंग होना स्टार्ट हो जाता है। कौन से मसल्स का, लॉन्गिट्यूडनल मसल्स का। तो हम यहाँ लिख देते हैं कॉन्ट्रैक्टिंग होना स्टार्ट हो जाता है लॉन्गिट्यूडनल मसल्स का। अब जैसे ही कॉन्ट्रैक्ट होता है तो ये क्या होता है, फॉरवर्ड मूव कर जाता है। तो आप यहाँ पिक्चर में देख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है, जिसको हम दूसरे कलर से यूज करते हैं, रेड कलर से। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है कि जो इसका पोस्टीरियर रीजन है, तो हम इसको लिख देते हैं पोस्टीरियर रीजन। तो पोस्टीरियर रीजन क्या हो जाता है, अब ये अटैच हो जाता है किसके साथ, सबस्ट्रेटम के साथ।
सब स्ट्रेटम के साथ अटैच हो जाता है। अटैच हो जाने की वजह से जो इसका एंटीरियर रीजन है, तो यानी ये हम इसे लिख देते हैं जो एंटीरियर रीजन है, तो ये एंटीरियर रीजन क्या हो जाता है, रिलीज हो जाता है। तो हम यहाँ लिख देते हैं एंटीरियर रीजन is releasing या रिलीजेस। एंटीरियर रिलीज किस वजह से होता है, थ्रस्ट की वजह से रिलीज हो जाता है, जिसकी वजह से ये क्या हो जाता है, फॉरवर्ड मूव करना स्टार्ट कर देता है। तो मैं यहाँ फॉरवर्ड लिख देता हूँ। और ये मूवमेंट किस मसल्स की वजह से होता है, ये सर्कुलर मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से होता है, सर्कुलर मसल कॉन्ट्रैक्टिंग होना स्टार्ट हो जाता है। तो इस टाइप का जो मूवमेंट होता है इसी को हम Looping मूवमेंट कहते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि जो Class monogenean होता है उसके कैरेक्टरिस्टिक्स को। अब Class monogenean में हमें ये चीज़ याद रखना है कि ये एक्टोपैरासाइट है, एक्टोपैरासाइट। तो ये एक्टोपैरासाइट है, तो ये पैरासाइट किस पे होता है, स्पेशली जो फिशेस होती है उस पे ये पैरासाइट होता है। और ये फिशेस के कहाँ पे पैरासाइट होता है, जनरली जो गिल्स होते हैं वहाँ पे ये पैरासाइट होता है। अब यहाँ आप पिक्चर में देखिएगा कि जो ये आपको ये जो रीजन दिखा रहा है, तो ये क्या हो रहा है कि ये अदर जो क्या होते हैं वर्टिब्रेट्स को शो कर रहा है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ वर्टिब्रेट्स को शो कर रहा है। अदर वर्टिब्रेट्स का मतलब स्पेशली हम एम्फीबियंस की बात करेंगे, एम्फीबियस की बात कर रहे हैं। और बाकी का जो रीजन आपको ये दिखाई दे रहा है, ये जो रीजन दिखाई दे रहा है, ये क्या कर रहा है, शो कर रहा है फिशेस को। तो यहाँ क्या शो कर रहे हैं कि बियर नाम का एक साइंटिस्ट था 1932 में, उन्होंने कहा कि जो 95% ऑफ जो मोनोजीनियंस होते हैं ये जनरली कहाँ पाए जाते हैं, फिशेस में पाए जाते हैं। और जो रिमेनिंग जो 5% होते हैं, ये रिपोर्ट है, ये पाया गया है, ये माउथ में urinary bladder of amphibious vertebrates में पाए गए हैं। अब ये एक डायग्राम है, टिपिकल मोनोजीनिया का डायग्राम है। तो आप देख रहे हैं कि ये इसका एंटीरियर रीजन है, तो हम लिख देते हैं एंटीरियर रीजन, एंटीरियर रीजन, और ये इसका पोस्टीरियर रीजन है, पोस्टीरियर रीजन हो गया। अब हमें एक चीज़ याद रखना है कि इसका जो पोस्टीरियर रीजन होता है वहाँ क्या है, अटैचमेंट ऑर्गन प्रेजेंट था। तो इस अटैचमेंट ऑर्गन को हम लोग क्या कहते थे, ओफिस्टोहेप्टर, Opisthaptor. तो यानी ये पोस्टीरियर रीजन में प्रेजेंट होता है। तो आप यहाँ देख रहे हैं, तो मैं यहाँ थोड़ा सा डार्क करना चाहूँगा कि बिल्कुल सेंटर की तरफ आपको दो स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं। तो ये जो दो स्ट्रक्चर्स है, तो इस स्ट्रक्चर को हम लोग बोल देते हैं Anchor बोल देते हैं। ये एंकर्स के बीच में क्या होता है, एक बार प्रेजेंट होता है जिसको मैं दूसरे कलर से शो करना चाहूँगा। तो ये मैं ब्लू कलर इसके लिए यूज़ कर रहा हूँ। तो ये बार प्रेजेंट होता है, तो इसको ट्रांसवर्स बार कहते हैं। अब यहाँ जो ये Anchor होता है, Anchor के अकॉर्डिंग ही हम क्या करते हैं, स्पीसीज को आइडेंटिफाई करते हैं, स्पीसीज को आइडेंटिफाई करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं on the basis of anchor से। अब यही Anchor क्या करता है कि ये होस्ट के साथ क्या होता है, अटैच हो जाता है होस्ट की बॉडी में, यानी गिल्स पे अटैच हो जाता है। तो हम लिख देते हैं अटैच विथ गिल्स या attach in the gills, with the gills हम बोल देते हैं। इस अटैचमेंट को और स्ट्रॉन्ग, ये और स्ट्रॉन्ग बनाता है। तो आप देख रहे हैं कि इसके जो Ophisthaptor है, इसमें कुछ और छोटे-छोटे हुक लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं। इन हुक लाइक स्ट्रक्चर को हम मार्जिनल हुक, हुकलेट्स बोलते हैं, जो कि इस अटैचमेंट को क्या करता है, और स्ट्रॉन्ग करता है। अब हम बात कर रहे हैं कि एंटीरियर रीजन की तरफ हम देखेंगे, तो इसके लिए मैं ग्रीन कलर यूज करने जा रहा हूँ। एंटीरियर रीजन में क्या है कि आपको कुछ स्ट्रक्चर्स दिखाई दे रहे हैं, तो ये इस स्ट्रक्चर्स को हम लोग क्या कहते हैं, हेड ऑर्गन कहते हैं। और इस हेड ऑर्गन का क्या फंक्शन है हमें नहीं पता है। तो ये हेड ऑर्गन्स में और मे not be present होता है, मे और, और मे not present होता है ये, यानी जरूरी नहीं है कि ये प्रेजेंट होता है। इसके अलावा आप यहाँ देख रहे हैं कि कुछ स्पॉट्स दिखाई दे रहे हैं, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, आई स्पॉट बोल देते हैं, आई स्पॉट बोल देते हैं। और ये जो आई स्पॉट होता है ये मे बी प्रेजेंट और नॉट प्रेजेंट, तो हम लिखते हैं मे बी प्रेजेंट, प्रेजेंट और नॉट, ये या तो प्रेजेंट होते हैं नहीं होते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा होगा कि मेल, अ, अ, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स दिखाई दे रहे होंगे और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स दिखाई दे रहे होंगे। तो ये मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होते हैं, इसीलिए जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स है ये हर्माफ्रोडाइट है, हर्माफ्रोडाइट है, ये हर्माफ्रोडाइट है। और इनमें क्या होता है, एक लार्वा पाया जाता है, इस लार्वा को कहा जाता है ऑनको, Oncomiracidium, Miracidium, Oncomiracidium हम लोग बोल देते हैं। अभी हमने डिस्कस किया था कि जो ये लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं होस्ट स्पेसिफिक होते हैं, तो इसको समझाने के लिए हमने यहाँ दो मोनोजीनिया दिखा रखा है और ये मोनोजीनिया हमने बताया था कि ये क्या होता है, आइडेंटिफाई होते हैं किसके बेस पे, Anchor के बेस पे। तो आप यहाँ देखेंगे कि यहाँ हम यहाँ तीन Anchor हैं, तो यहाँ आप देख रहे हैं तीन Anchor है यहाँ पे, तो ये हम लिख देते हैं यहाँ पे Anchor, Anchor प्रेजेंट है। तो तीन Anchor है और Anchor के बेस पे ही हम क्या स्पीसीज आइडेंटिफाई करते हैं। अब एंटीरियर रीजन में हम देखेंगे कि हेड ऑर्गन प्रेजेंट होता है, तो हम यहाँ लिख देते हैं हेड ऑर्गन क्या है यहाँ पे प्रेजेंट है। तो हेड ऑर्गन, अब यहाँ पे आई स्पॉट भी प्रेजेंट है, तो यहाँ आई स्पॉट भी प्रेजेंट है। इसके बाद अब यहाँ पे ये Anchor के बेस पे ही हम इसका नाम बता देते हैं, तो ये थ्री एंकर्स प्रेजेंट होते हैं, इसीलिए हम इसको बोल देते हैं ट्राई एंकोरेटस। तो मैं यहाँ नाम लिख देता हूँ ट्राई एंकोरेटस। तो ये ट्राई एंकोरेटस इस जीनस का नाम है। अब ये जो ट्राई एंकोरेटस है ये होस्ट स्पेसिफिक होते हैं, यानी एक पर्टिकुलर टाइप के या स्पेसिफिक टाइप के फिश में ही पाया जाएगा। तो ये पाया जाता है एक फिश है जिसका नाम है एनाबस टेस्टिडाइनस, टेस्टिडाइनस में ही पाया जाता है। वहीं पे आप दूसरे पिक्चर में देखेंगे कि यहाँ आप देख रहे हैं कि ये Anchor है, तो यहाँ पे ये दो Anchor आपको दिखाई दे रहा है, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ Anchor. तो टू है, तो दो Anchor होने की वजह से इस पैरासाइट का नाम क्या होता है, Bifurcohaptor. तो यानी दो Anchor प्रेजेंट है, इसीलिए Bifurcohaptor बोल देते हैं। अब हमने कहा था कि ये होस्ट स्पेसिफिक है, तो ये एक फिश में पाया जाता है, उस फिश का नाम है मिस्टस, मिस्टस वेटेटस, मिस्टस वेटेटस हम इसको बोल देते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि जो Class trematoda है उसका कैरेक्टरिस्टिक्स को हम डिस्कस करेंगे। तो कॉमनली ये क्या है कि डाइजेनेटिक है। डाइजेनेटिक यानी they complete their life cycle in two host, दो होस्ट में करते हैं और इसको हम जनरली फ्लूक्स भी बोल देते हैं। ये इंडोपैरासाइट होते हैं या तो एक्टोपैरासाइट होते हैं और अब इसको फ्लूक्स बोल देते हैं। ये ड्रोसोवेंट्रली क्या होते हैं, फ्लैटेंट होते हैं, बॉडी इनका अनसेगमेंटेड होता है। इंडोपैरासाइट्स होते हैं इनवर्टिब्रेट्स पे और वर्टिब्रेट्स पे। इनकी बॉडी में सीलिया प्रेजेंट नहीं होता है, बट जो ट्यूबमेंट क्या होता है ये प्रेजेंट होता है।
तो हम Teguments के स्ट्रक्चर को हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। दूसरा है कि ये ट्रिमेटोडा में टू टाइप का सकर पाया जाता है, यानी एंटीरियर रीजन में जो सकर पाया जाता है उसको ओरल सकर बोलते हैं, पोस्टीरियर रीजन में जो पाया जाता है उसको Ventral sucker या Acetabulum हम बोल देते हैं। एंटीरियर रीजन वाला ओरल सकर, जो वेंट्रल रीजन में पाया जाता है उसको Acetabulum हम बोल देते हैं। इनके जो सकर्स होते हैं उसमें कहीं पे भी क्या है, हुक्स प्रेजेंट नहीं होते हैं। और इसके कुछ जो फैमिलीज होते हैं, थ्री फैमिलीज, कुछ ब्लड फ्लूक्स भी होते हैं जो ब्लड पे क्या करते हैं, हार्बर करते हैं ब्लड पे होस्ट के। तो यहाँ पे ये क्या है, कुछ इसके एग्जाम्पल्स हमने दिखा रखे हैं। सिस्टोसोमा जैसे फेसियोला इसका एग्जाम्पल है ट्रेमेटोडा का। अब हम डिस्कस करेंगे Class cestoda का कैरेक्टरिस्टिक्स को। तो ये जितने भी क्लासेस हैं, जितने भी क्लासेस हमने Platyhelminthes में हमने डिस्कस किया है, उन सभी क्लास में से क्या है, सिस्टोडा हाईली क्या है, स्पेशलाइज्ड है। ये क्या होता है, इस एंडोपैरासाइट होते हैं, कॉमनली इनको क्या बोलते हैं, टेपवर्म हम बोल देते हैं, क्योंकि इनकी जो बॉडी होती है वो रिबन लाइक होती है। तो रिबन लाइक होती है इसीलिए हम इसको टेपवर्म बोल देते हैं। ट्रिमेटोडा की तरह इनकी बॉडी में क्या होता है, Teguments प्रेजेंट होता है ऑल ओवर द बॉडी, जिससे क्या होता है, जो कि एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है। इनका जो गट होता है वो ये एब्सेंट होता है, तो टोटली एब्सेंट होता है। जो एपिडर्मिस होते हैं इनमें क्या होते हैं, जो सीलिया नहीं प्रेजेंट होता है, तो सीलिया एब्सेंट होता है, बट उनकी जगह एपिडर्मिस में Microvilli प्रेजेंट होता है, जो कि एक स्मॉल प्रोजेक्शन है, जो हमने अभी डिस्कस किया था Teguments के स्ट्रक्चर में, हमने आपको समझा दिया था। अब जो सिस्टोडा होता है इसका अटैचमेंट जो ऑर्गन होता है एंटीरियर रीजन में होता है, एंटीरियर रीजन में प्रेजेंट होता है। इसको एंटीरियर रीजन को हम स्कॉलेक्स बोल देते हैं सिस्टोडा के केस पे। इसके पास क्या होता है, सिंगल पोस्टीरियर पोर एक होता है in the adult excretory system में। और यहाँ इसके जो कुछ एग्जाम्पल आप देख रहे हैं, टीना सोलियम, टीना सेजिनेटा, इकाइनोकोकस इसका एग्जाम्पल है। आज हमने डिस्कस किया जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ, हमने क्या डिस्कस किया, Platyhelminthes में को डिस्कस किया। उसके बाद हमने Platyhelminthes का क्लासिफिकेशन किया। क्लासिफिकेशन के बाद हमने टर्बुलेरिया क्लास का कैरेक्टरिस्टिक्स को समझा। इसके बाद हमने मोनोजीनिया के कैरेक्टरिस्टिक्स को समझा। इसके बाद हमने समझा ट्रिमेटोडा के कैरेक्टरिस्टिक्स को। लास्ट में हमने क्या किया, सिस्टोडा के कैरेक्टरिस्टिक को समझा। आई होप आप सभी को ये लेक्चर समझ में आया होगा। Thank you.